दुनिया की सुनना बंद करो दोस्तों, इमेजिन करो एक छोटा सा गाउं जहां रहता था सूरज सूरज एक सपनों भरा लड़का थी लेकिन उसकी दुनिया उसके आजपास के लोगों के राय से घिरी हुई थी लोग कहते थे, ये सपना देखना जरूरी नहीं है तुम यहीं रहकर ही खुश रहो लेकिन सूरज ने कभी सुनना नहीं चाहा उन लोगों की बातों को सूरज ने डिसाइड किया कि वो अपने सपनों को चेस करेगा चाहे दुनिया उसके खिलाब क्यों न हो जाए उसके अंदर काफी कुछ है दोस्तों हमारे आजपास की दुनिया हमें कभी-कभी अपने सपनों को नजर अंदाज करने के लिए कहती है लेकिन अगर आप अपनी आवाज पर धरोसा रखेंगे अपने इरादों में ग्रिटता दिखाएंगे तो आप अपनी मन्जिल को हासिल कर सकते हैं सूरज ने भी बिल्कुल वहसा ही किया और आज वो अपने सपनों का पीछा कर रहा है तो दोस्तों दुनिया की सुनना बंद करो का मतलब यह है कि आपको अपने सपनों पर भरोसा रखना है चाहे लोग कुछ भी कहे हर इंसान की कहानी अलग होती है और आपकी कहानी भी कुछ खास है आपको अपनी आवाज को बुलंद करना होगा अपने सपनों का पीछा करना होगा कभी-कभी हमें लगता है कि हम कुछ नहीं कर सकते लेकि हमार अंदर एक अज्बू शक्ती है आपको अपने आप में घूमना होगा अपने असली पोटेंशल को समझना होगा तब ही आप अपने सपनों को हकिकत में बदल सकते हो तो दोस्तों दुनिया की सुनना बंद करो और अपनी आवाज को बुलंद करो आपकी आवाज में ही आपका असली दम है अपने सपनों को हकिकत बनाने में कुछ भी मुश्किल नहीं है बस आपको अपने आप पर भौरोसा रखना होगा और याद रखना आपका हर कदम आपको आगे बढ़ाएगा अगर आप अपने सपनों का पीछा करते ही हैं आल दोस्टूब